सबसे पहले आप ये मान के चलो, जैसे आपका कोई कार्बोनिल कंपाउंड है H2 हो रहा है तो एक सिंपल देखिए इसका हाइड्रोलिसिस होता है ना तो एक इजी ट्रिक है कि ये बॉन्ड ब्रेक करो एच ओ एच के ओ के साथ एच जोड़ दो और इन डबल बॉन्ड के साथ आप ओ एच एंड ओ एच जोड़ दो। तो यानी एक तो आपका इधर तो बन गया H2O ये वाला, और जो ये नीचे वाला है इधर हो गया एक ओ एच एंड दो ओ एच। नाउ एक कार्बन पर दो ओ एच अनस्टेबल होते हैं, जैम डायोल्स है ना, तो इसमें क्या होता है H2O निकल जाता है ओ एंड एच, समझ तो इससे क्या होता है वापस इसी में ही मूव हो जाता है। अब मैं देखिए मैं क्या बताना चाह रहा हूँ, आप देखिए अब यानी जब मैं इसका हाइड्रोलिसिस करता हूँ ये बॉन्ड करके ब्रेक हो जाएगा, लेकिन वापस इसी में ही कन्वर्ट हो जाएगा। इतना समझ में आया? लेकिन इस केस में ऐसा नहीं होता। वो क्यों नहीं होता? देखिए कायदे से तो देखिए ये जो डबल बॉन्ड है इसके साथ कंजुगेशन में है तो ये थोड़ा ज्यादा स्टेबल, ये बॉन्ड ब्रेक नहीं हो रहा है, ये मान के चलो। सिमिलरली है, लेकिन ये वाला हालांकि इसके साथ कंजुगेशन में है, लेकिन इसमें एक अलग कंसेप्ट हो जाता है। देखिए इसमें ये इनके साथ वो नहीं है, है ना, ये तो देखिए कंजुगेशन में हो गया, लेकिन इसमें आप देखिए अब क्या होगा, ये जैसे मैं बॉन्ड ब्रेक करता हूँ H H O H and O H, समझ में आया? तो यानी अगर मैं ये बॉन्ड बना रहा हूँ, ठीक है, ये तो डबल बॉन्ड ओ है, अब गौर से देखिए गाइस, ये ओ एच जुड़ गया एंड एक ये ओ एच जुड़ गया। अब इसमें ये करते ही आपको ये क्या बन जाता है, इसमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग, तो इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग होनी स्टार्ट हो जाती है, इसकी वजह से ये प्रोडक्ट स्टेबल होता है। ये O H and O H, O H और एच निकाल के ओ एच टू ओ निकाल के वापस ये प्रोडक्ट नहीं बनाता। इसमें यही है कि किसी भी लैंग्वेज में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। देखिए ऑनेस्टली मैं किसी भी लैंग्वेज में इस क्वेश्चन को पूछ सकता हूँ, लेकिन ये कह देंगे कि भैया इसमें स्टेबल क्यों है। जब भी आपका इस टाइप का क्वेश्चन हो ना, डबल बॉन्ड ओ है, एक में ओ एच बने, तो आप हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखो कहीं बन रही है क्या, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बनी है और इसी वजह से ये स्टेबल है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, और जो ऑप्शन नंबर फोर है इज योर करेक्ट आंसर. इसमें आपको हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं दिखाई है, लेकिन कह देंगे वाई दिस इज स्टेबल, भैया दे स्टे स्टेबल है कि ये जो एच है ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से स्टेबल है, समझ में आया। इसमें क्या है, इसमें सिर्फ एक स्टेप हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है, ठीक है, इसमें भी एक हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन रही है, इसमें एक बन रही है, ये बना दो या ये बना दो, लेकिन इसमें दो बन रही है, two H bond, and that is why this is a correct answer.